आप देख रहे हैं First India News और मैं हूं आपके साथ पूनम शर्मा सोलंकी। तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करेंगे और सबसे पहले जानिए राज-काज की बातें, क्योंकि इस वक्त एक बड़ी खबर, IAS, IPS और IFS की छोटी तबादला सूचियां जारी हो चुकी है और यह भी अपडेट मिल रहा है कि कुमारपाल गौतम अब नए एक्साइज कमिश्नर होंगे। केके पाठक को वित्त सचिव बनाया गया है, राजस्व नम्रता विश्नोई को बनाया उप सचिव, टैक्स 4 IPS और 2 IFS की भी तबादला सूची। तो ये अलग अलग डिपार्टमेंट में ये तबादले किए गए हैं, फेरबदल किया गया है। अब नई जिम्मेदारी के साथ ये संभालते हुए नजर आएंगे नई कुर्सी पर। ज्यादा जानकारी देंगे वरिष्ठ पत्रकार राजेंद्र छाबड़ा जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनका रुख करते हैं। राजेंद्र जी, इस राजकाज में छोटी तबादला सूची जारी हुई है, लेकिन फेरबदल जो है वो बड़ा है। फिलहाल किस आधार पर इसे किया गया है या फिर रूटीन है?
नहीं, ये सूची जो IAS की है और काफी दिनों से इसका इंतजार था और ये समझा जा रहा था कि कल जब सुरेश गुप्ता रिटायर हुए वित्त सचिव राजस्व से, तो कल शायद ये सूची आएगी, लेकिन कल नहीं आई।
जी।
आज डीओपी ने लिस्ट जारी की है। हालांकि IAS की बहुत छोटी सूची है, साथ ही नाम बताए जा रहे हैं।
हम्म
सबसे बड़ी बात है कुमारपाल गौतम को एक्साइज कमिश्नर का चार्ज दिया गया है और के के पाठक को नया वित्त सचिव राजस्व बनाया गया है। जीएस टैक्स की एक पोस्ट खाली चल रही थी टीना डाबी के ट्रांसफर के बाद पिछले 1-1.25 महीने से, वहां पर नम्रता विश्नोई को लगाया गया है। सूची अभी डीओपी जारी कर रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि कुमारपाल गौतम का एक्साइज कमिश्नर बनाया जाना ये बड़ी बात है, क्योंकि कुमारपाल गौतम सरकार के ब्लू आइड रहे हैं। वो पिछले लंबे समय से RBI का चार्ज संभाल रहे थे, तो उन्होंने भी हाल ही जल जीवन मिशन का मिशन डायरेक्टर का भी एडिशनल चार्ज दिया गया है।
हम्म
एक्साइज कमिश्नर की पोस्ट को लेकर काफी उत्सुकता थी IAS lobby में, कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा, कई दावेदार भी थे, लेकिन कुमारपाल गौतम के बारे में कयास लगाए जा रहे थे कि शायद उन्हें जिम्मेदारी दी जाएगी और अंततः ये एक्साइज कमिश्नर की जिम्मेदारी उन्हें दी गई।
जी
इसी प्रकार वित्त सचिव राजस्व भी सरकार में एक बड़ा पद माना जाता है। अभी तक सुरेश गुप्ता जो प्रमोट IAS थे वो केवल 6 महीने से इस पोस्ट पर काम कर रहे थे और इस पोस्ट पर से पहले टी रविकांत थे, तो ये पोस्ट पिछले 3 महीने में 3 बार आपसे बदले गए हैं। इस बार के के पाठक को लगाया गया। के के पाठक काफी कर्मठ और योग्य अफसर माने जाते हैं, उन्हें वित्त सचिव का चार्ज दिया जाना, वो डायरेक्ट IAS है। अभी तक इस पोस्ट पर प्रमोट IAS को लगाया गया था। के के पाठक के पास काफी जिम्मेदारी है। इसी प्रकार IPS की भी छोटी तबादला सूची है और IFS में जो 2 पोस्ट खाली चल रही थी उनको भी भरा गया है।
जी।
सूची कभी भी जारी हो सकती है इन पाइपलाइन की, और शायद नेट पर आ भी गई होगी अब तक।
हम्म।
चलिए जी जी
लेकिन एक्साइज कमिश्नर और वित्त सचिव राजस्व का ये जो दो पद किसको दिए जाएंगे, इसको लेकर काफी उत्सुकता थी और ये दो जो नए नाम आए हैं उसको लेकर के काफी संतोष व्यक्त किया जा रहा है।
चलिए, संतोष भी है और इंतजार जो था वो भी खत्म हुआ। राजेंद्र जी, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए।